नमस्कार मैं हूँ आशा राय और आप देख रहे हैं NBC24 टाफ सेलेक्शन कमिशन की तरफ से जीडी कॉंस्टेबल के पदो पर जो परिक्षा हुई थी उसका रिजल्ट अभी जारी होना बाकी है SAC की तरफ से जीडी कॉंस्टेबल 2021 के 25,271 पदो पर भार्तियों के परिक्षा 15 नमबर से 16 दिसंबर के बीच 2021 में ही आयोजित की गई थी जिसके बात से ही परिक्षा में शामिल हुए अभार्ती लंबे टाइम से रिजल्ट का इंतजार कर रहे थी इसी बीच इससे जुड़ा एक बहुत बड़ा अपडेट सामने आया है आई आपको बताते हैं क्या है वो बड़ा अपडेट सूत्रों से मिली जानकारी की माने तो ससी की तरफ से जीडी कॉंस्टेबल के पदों पर भरती के लिए रिजल्ट 20 जनवरी को जारी किया जा सकता है रिजल्ट जारी होने के बाद अभेरती आयोग की ओफीशल वेबसाइट पर जाकर चेक कर सकेंगे रिजल्ट चेक करने का स्टेप्स ओफीशल वेबसाइट पर दिया जाएगा आपको बता दे कि ससी जीडी कॉंस्टेबल परिक्षा के जरिये ससी जीडी कॉंस्टेबल के 25,271 पदों को भरा जाएगा आयोग की इस परिक्षा में विभिन रिजन से करीब 40,000,000 अभियरती शामिल हुए थे जो भी स्टूडेंट्स इस परिक्षा में शामिल हुए थे वो अपना रोल नंबर और डेट ऑफ बर्ड दर्च कर अपना रिजल्ट चेक कर सकते हैं जो कट ओफ होगा वो सामाने वर्ग के लिए 75-85 पतिशत होगा स्ट का कट ओफ 60-65 पतिशत होगा तो वहीं स्ट का कट ओफ 55-65 पतिशत तक होने की उम्मीद है SSC GD Constable परिक्षा में बैठने वालों की संख्या, वेकेंजी की संख्या, परिक्षा का कटना इस्तर आधी की आधार पर तैक किया जाता है अपना रिजल्ब चेक करने के लिए आप इन पांच स्टेप्स को फॉलो कर सकते हैं सबसे पहले आप SSC की ओफिशल वेबसाइट ssc.nic.in पर जाएं फिर होम पेज पर आप SSC GD Constable एक्जान 2021 रिजन्ट लिंक एक्टिव हो जाएगा फिर इस लिंक को आप क्लिक करें स्क्रीन पर सेलेक्टेड उमिद्वारों की PDF लिस्ट खुल जाएगी PDF में अगले राउंड के लिए शॉट लिस्ट उमिद्वारों के रोल नंबर होंगे PDF लिस्ट डाउन्डोड करके प्रिंट आउट कॉपी अपने पास रख लें आपको पता दे कि SAC GD Constable परिक्षा 15 नवंबर से 16 दिसंबर के पीच आयो जित की गई थी इस परिक्षा भरती के जर्ये असम राइफल्स, CAP, FNI और SSF और राइफल मैन के लगभग 25,000 से जादा पदों को भरा जाएगा लिखित परिक्षा के बाद शायरिक दक्ष्णा के लिए चरित आवेदको को बुलाया जाएगा SSC ने मल्टी टास्किंग स्टाफ की भरती के लिए और लाइन परिक्षा योजित की थी इसके जर्ये करीब साथ तो फिलहाल ये बहुत बड़ी अपडेट है कि SSC GD कॉंस्टेबल की जो परिक्षा हुई थी उसका रिजल्ट जन्वरी महिने में ही जारी कर दिया जाएगा फिलहाल तो ऐसी छोड़ी बड़ी खबरों से रूबरू रहने के लिए आप देखते रहिए NBC24